चलिए, आज एलएलबी फर्स्ट ईयर में जो कॉन्ट्रैक्ट सेकंड पढ़ना है उसमें हम लोग आज देखेंगे सेक्शन 128। सेक्शन 128 में एक है, सेक्शन 128 क्या कहता है इसको थोड़ा डील करेंगे। सेक्शन 128 में बताया गया है कि जो श्योरिटी है उस श्योरिटी की जो लाइबिलिटी है वो को एक्सटेंसिव होती है किसके, वो होती है को एक्सटेंसिव प्रिंसिपल डेप्टर के साथ साथ। अगर सेक्शन 128 अकॉर्डिंग टू सेक्शन 128 जो बिहार एक्ट में दिया गया है उसको देखें सेक्शन 128 को, तो उसमें लिखा हुआ है प्रतिभू का दायित्व, प्रतिभू का दायित्व मूल ऋणी के दायित्व के समविस्तीर्ण, क्या है, समविस्तीर्ण है जब तक कि संविदा द्वारा अन्यथा उपबंधित न हो। ठीक है, क्या है, क्या है, the, the, the liability of the surety is coextensive, coextensive, the liability of the surety is coextensive with that of the principal debtor unless, unless is otherwise provided by the contract. जो लाइबिलिटी है, liability of the surety, surety की जो लाइबिलिटी है वो को एक्सटेंसिव होती है किसके साथ, प्रिंसिपल डेप्टर के साथ। प्रिंसिपल डेप्टर की जितनी भी लाइबिलिटी होती है वो को एक्सटेंसिव हो जाती है श्योरिटी के साथ, तब तक जब तक कि किसी तरह का कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं किया गया। अब देखिए, आपने कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी पढ़ा, contract of guarantee, contract guarantee में क्या था, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी में क्रेडिटर जो है मान लीजिए इस प्रिंसिपल डेप्टर को लोन देता है, कोई लोन देता है प्रिंसिपल डेप्टर को, और वो लोन कब देता है, जब कोई श्योरिटी उसकी श्योरिटी लेता है।
ये श्योरिटी लेता है और इसके बिहाफ में प्रिंसिपल डेप्टर को क्रेडिटर क्या कर रहा है, लोन दे रहा है। अगर प्रिंसिपल डेप्टर फेल हो जाता है उस लोन को वापस चुकाने में, क्रेडिटर को वापस चुकाने में, तो इसी के लिए तो इसने ये श्योरिटी रखा था। तो जित जो भी ये चुकाने में जितने भी जितना भी डिफ़ॉल्ट कर देगा उसके लिए क्या करेगा, श्योरिटी जो है वो इसको चुकाएगा। और वहाँ तक अगर मान लीजिए कि क्रेडिटर को, अब ये सेक्शन आगे क्या कहता है कि अगर इस तरह का कोई कॉन्ट्रैक्ट, कुछ अदरवाइज कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ है, तो ये कह रहा है कि सिर्फ लोन ही नहीं, लोन ही नहीं, वैसे सारे चीज़ों के लिए ये श्योरिटी बाध्य हो जाएगा जो प्रिंसिपल डेप्टर्स के कारण क्रेडिटर्स को हानि हो रही है, उस पार्टिकुलर जिसकी गारंटी श्योरिटी ने ली है। The liability of the surety is coextensive, समविस्तीर्ण होता है। अब क्रेडिटर को उस लोन को लेने में जो खर्च करना पड़ा या उस लोन को अगर नहीं ये चुका रहा है तो उस बीच में जो इंटरेस्ट है उस इंटरेस्ट के लिए भी, चूंकि वो इंटरेस्ट किससे लेगा क्रेडिटर, प्रिंसिपल डेप्टर से लेगा। अगर प्रिंसिपल डेप्टर नहीं दे रहा है तो उसके स्थान पे ये क्या होता है, श्योरिटी उसके स्थान पे उसका स्थान ग्रहण कर लेता है और ये सारा का सारा पैसा क्रेडिटर इस श्योरिटी से ले सकता है। और यही कहता है सेक्शन 120 और 8 of the Indian Contract Act. क्या, the liability of the surety is coextensive with that of the principal debtor unless is otherwise provided by the contract, जब तक कि कोई दूसरा किसी इस तरह का कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ है। क्रेडिटर जो है प्रिंसिपल डेप्टर या श्योरिटी किसी पे भी अपने डेप्ट के लिए, ऋण के लिए कार्रवाई कर सकता है और न्यायालय भी अपने मन से इस पे कोई शर्त नहीं लगा सकता है। अगर कोई, आ, को, अगर कोई शर्त रहित कोई चीज़ हो तो प्रतिभू का जो, जो, जो श्योरिटी है उसका जो लाइबिलिटी है वो, वो शर्त रहित है, तो ऐसी स्थिति में न्यायालय भी अपनी तरफ से अपने मन मर्जी से कोई शर्त नहीं लगा सकता है कि भाई ये शर्त लगना चाहिए। इस पे एक केस है, उस केस का नाम है bank of Bihar versus Damodar Prasad, A I R 1969, supreme court का केस है। इसमें कहा गया था कि क्रेडिटर, प्रिंसिपल डेप्टर या श्योरिटी किसी पर भी, क्रेडिटर जो है प्रिंसिपल डेप्टर या श्योरिटी किसी पर भी अपने डेप्ट के लिए, अपने ऋण के लिए कार्रवाई कर सकता है और न्यायालय भी अपनी मर्जी से कोई शर्त नहीं लगा सकता है। अगर श्योरिटी का जो लाइबिलिटी है वो क्या है, कोई कंडीशंस के, के साथ, कोई कंडीशन उसमें रहित है, उस कंडीशंस नहीं है कुछ भी है उसमें, तो वैसी स्थिति में।
तो कहने का मतलब इस 28 के कारण 28 से यही कहना चाहता है कि जो श्योरिटी है, इस श्योरिटी उन सारी बाध्यताओं से बाध्य होता है जिन सारे बाध्यताओं से प्रिंसिपल डेप्टर बाध्य है। ये पूरी तरह से इसका स्थान ले लेता है, न सिर्फ उस ऋण के लिए जो ऋण के लिए इसने श्योरिटी ली है, बल्कि उस ऋण का अगर कोई ब्याज आ जा रहा है उसको चुकाने में या उससे और भी कोई बात आ जा रही है तो उसके लिए भी वो हो जा रहा है तब तक जब तक कि अदरवाइज कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ है। इसका एक इलस्ट्रेशन है, सेक्शन twenty two, one twenty eight में एक इलस्ट्रेशन दिया है। इसमें दिया है a guarantee to B the payment of a bill of exchange C. A जो है, ए एक गारंटी ले देता है, a guarantee to B the payment of bill of exchange. A guarantee देता है बी को, ए बिल ऑफ एक्सचेंज हो रहा है किसको, सी को, बाई सी द एक्सेप्टर. तो सी यहाँ क्या है, प्रिंसिपल डेप्टर है, ए क्या है, श्योरिटी है, और बी क्या है, क्रेडिटर है। The bill is dishonoured by C. अब वो बिल ऑफ एक्सचेंज वाला सी, सी के क्या हुआ, वो बिल डिजॉनर्ड हो गया। अब जब बिल डिजॉनर्ड सी हो गया, then A is liable not only for the amount of the bill, न सिर्फ उस बिल के अमाउंट के लिए, but also for any interest and charges which may have become due on it. अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ, न सिर्फ ये जो श्योरिटी था, उसने श्योरिटी जो बिल ऑफ एक्सचेंज में जो गारंटी दी थी, अब डिजॉनर्ड होने के कारण, बिल के डिजॉनर्ड होने पे वो उन सारे एक जो हो, न सिर्फ उस अमाउंट के लिए लायबल हुआ, बल्कि इंटरेस्ट और उस चार्ज के लिए भी क्या हो गया, वो लायबल हो गया। तो ये है आपका, अ, एक सेक्शन 128, छोटा सा सेक्शन है बट टू इम्पॉर्टेंट। इसी के साथ साथ एक और हम लोग आज सेक्शन देख लेते हैं, सेक्शन 144। सेक्शन 144 बात करता है को श्योरिटी के बारे में। को श्योरिटी, सेक्शन 144 बात करता है को श्योरिटी के बारे में। देखिए सेक्शन 144 क्या है। सेक्शन 144 कहता है, अगर सेक्शन 144 को देखें तो सेक्शन 144 कहता है guarantee on contract that creditor shall not act on it until co-surety joins. मतलब अगर कोई ऐसा कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है जिसमें गारंटी देना तभी दिया जाएगा और उस पर जो लेनदार है, क्रेडिटर है, वो तब तक काम नहीं करेगा जब तक कि एक और को श्योरिटी नहीं आ जाए। मतलब श्योरिटी के साथ एक को श्योरिटी भी साथ में आएगा तभी वो गारंटी होगा।
Where a person gives a guarantee upon a contract that the creditor shall not act upon it until another person has joined in it as co-surety. The guarantee is not valid if the other person does not join. मतलब, मतलब क्रेडिटर है, प्रिंसिपल डेप्टर है, इसके साथ साथ श्योरिटी तो चाहिए ही, और श्योरिटी के साथ ज्वाइन करना चाहिए को श्योरिटी। मतलब साथ में अगर कोई और को श्योरिटी नहीं आ जाता है, अगर ये शर्त है कि भाई को श्योरिटी आएगा तभी ये कॉन्ट्रैक्ट क्या होगा, वैलिड होगा, तभी ये बात आगे बढ़ेगी। हाँ, तो अगर कोई ऐसा, आ, कॉन्ट्रैक्ट हो जाए, ऐसा कोई शर्त डाल दिया गया, ऐसा कोई शर्त डाल दिया गया जिसमें ये जो श्योरिटी है, इस श्योरिटी का दायित्व कोई शर्त के अधीन आ गया। क्या शर्त आ गया कि भाई को श्योरिटी होगा तभी हम इसको स्वीकार करेंगे और तभी ये दायी भी होंगे हम। अब श्योरिटी ने क्या कह दिया कि हमारे साथ कोई श्योरिटी भी आ जाओ तभी हम ये करेंगे, ये शर्त हमने डाल दिया और ये शर्त के साथ हम आ रहे हैं। तो जब तक हमने श्योरिटी ले ली, ठीक है, मान लीजिए कि फाइव लाख का लोन है, पाँच लाख का लोन क्रेडिटर प्रिंसिपल डेप्टर को दे और उसकी श्योरिटी ये मिस्टर ए ले लेता है, मिस्टर ए ले लेता है, लेकिन साथ साथ ये एक शर्त लगा देता है कि ये लोन फाइव लाख का जो है वो उसके लिए हम तभी लायबल होंगे जब हमारे साथ एक और को श्योरिटी होगा, और जब तक ये को श्योरिटी इसके साथ नहीं आता है तब तक, तब तक ये क्या होगा, ये लायबल नहीं होगा। If the principal debtor is becomes defaulter, अगर ये डिफॉल्ट करता है तो भी ये लायबल नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इसने क्या कहा, क्या कहा, हमारे साथ कोई श्योरिटी होगा तो ही हम इसके लायबल होंगे। तो कोई इस तरह की पूर्ववर्ती शर्त लगा दी जाती है, उसी के बारे में ये बात करता है। ये कहता है सेक्शन 144, 144 कहता है कि जबकि कोई व्यक्ति इस संविदा पर प्रत्याभूति देता है, ये व्यक्ति जो है तब प्रत्याभूति दे रहा है, श्योरिटी कब दे रहा है, तब दे रहा है जब, हाँ, where a person gives a guarantee, हम गारंटी दे रहे हैं upon a contract that the creditor shall not act on, creditor उस पर तब तक एक्ट नहीं करेगा, creditor shall not act upon it, creditor तब तक उस पर एक्ट नहीं करेगा until another person has joined in it as co-surety, जब तक कि कोई एक और पर्सन को श्योरिटी के रूप में ज्वाइन नहीं कर लेता है। तो को श्योरिटी के बारे में यहाँ चर्चा किया गया है। The guarantee is not valid if the other person does not join. Clear है?
इसमें एक बार और बता दूं, इसमें यही कहा गया है कि अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी हो रहा है और कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी में क्रेडिटर है, डेप्टर है और श्योरिटी, ये तीन हम जानते थे। अगर ये श्योरिटी ये कहता है कि ठीक है इस फाइव लाख रुपीज़ की मैं गारंटी ले, लेता हूँ, क्या गारंटी लेता हूँ, अगर प्रिंसिपल प्रिंसिपल डिफ़ॉल्ट करेगा तो इसकी गारंटी कौन लेता है, मिस्टर ए कहता है। लेकिन इस लेन गारंटी लेने के साथ साथ इसमें एक शर्त लगा देता है, उस कॉन्ट्रैक्ट जो करता है उसमें एक शर्त लगा देता है कि ये जो क्रेडिटर है shall not act upon it, इस पर तब तक कोई एक्ट नहीं करेगा जब तक इस मेरी गारंटी लेने के साथ साथ एक मेरा को श्योरिटी भी नहीं आ जाता, एक और श्योरिटी लाइए इसमें, तो दो ये एक और को श्योरिटी आता है तो ही ये कॉन्ट्रैक्ट क्या होगा, हम श्योरिटी इसके होंगे, वैलिड होंगे, और वह तब तक अगर यह नहीं आता है तो हम उसके लिए वैलिड नहीं होंगे। तो यही ये कहता है सेक्शन 144। और अगर ये कोई श्योरिटी नहीं आता है तो he is not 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 liable, वो लाइबल नहीं होगा। ये है मोटे मोटे तौर पे आपका सेक्शन 128 और सेक्शन 144। 128 और 144 इसलिए साथ में बताया कि 128 जहाँ पे श्योरिटी के कोएक्सटेंसिव की बात करता है, वहीं पे 144 क्या करता है, कोश्योरिटी की बात करता है, और ये बताता है कि जो शर्त के साथ को, को अगर कोई शर्त लगा रहा है श्योरिटी को श्योरिटी के बारे में, तो उसकी लायबिलिटी तब तक नहीं बनती है जब तक वो शर्त पूरा नहीं होता है और जब तक तक वो कॉन्ट्रैक्ट भी पूरा नहीं होगा। इसमें एक केस था National Provincial Bank of England versus Bick Numbry, ये इसमें केस था जहाँ पे क्या किया था कि प्रतिवादी जो होता है वो एक ऐसा प्रत्याभूति पे दस्तखत किया जो तीन व्यक्ति द्वारा ज्वाइंटली और व्यक्तिगत रूप से दिया जाना था, हाँ, और उसमें से एक ने दस्तखत ही नहीं किया, दस्तखत नहीं किया, जो ज्वाइंटली किया जाना था, संयुक्त रूप से किया जाना था, लेकिन संयुक्त रूप वाला जो कंडीशन था उसमें एक ने दस्तखत सिग्नेचर नहीं किया, तो माना गया कि भाई जो प्रतिवादी है, जिस जब कहा गया कि आप श्योरिटी लिया है आप आओ, उसको दाई नहीं ठहराया गया। तो ये है आपका इन शॉर्ट सेक्शन 128 और सेक्शन 144। Thank you.